गाइस अगर आप इस तरह से अलग-अलग इस टैल में बर्ज़डे के लिए कोलाज बनाना चाहते हैं अपने friends, brothers, sister, जीओफ, बीओफ या relatives के लिए आप इस तरह से अलग-अलग डिजाइन के attractive कोलाज को बनाना चाहते हैं तो इसे कैसे create करेंगे सिर्फ एक click में आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ तो वीडियो को बिना कहीं स्किप किए इसे लाश्ट तक जरूर देखे तो चलिए हम वीडियो को सुरू करते हैं तो इसके लिए हमें एक एप को डाउन्लोड करना होगा तो सबसे पहले आप Play Store में Canva सर्च करके Canva एप को डाउन्लोड कर ले मैंने डाउन्लोड कर लिया है अब हम इसे ओपिन कर लेते हैं और यहाँ पर इस तरह से स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर हमें Photo Collage के नाम से एक ओप्सिन मिल जाएगा आप यहाँ से उसे ओपिन कर ले और अगर आपको Photo Collage को ओप्सिन नहीं मिलता है तो आप यहाँ पर Photo Collage सर्च भी कर सकते हैं जैसे कि मैं यहाँ पर सर्च करके इसे ओपिन कर लेती हूँ और अब हमें यहाँ पर बहुत सारे डिजाइंस मिल जाएंगे लेकिन हमें सिर्फ Birdie के लिए बनाना है तो हमें यहाँ पर Birdie लिखा हुआ सो होगा इस पर टैप करेंगे जब हम Birdie को चूस कर लेंगे तो हमें सारा Collage Birdie का ही मिलेगा यहाँ पर आपको Pedia Pro लिखा हुआ Collage भी मिलेगा तो उसे आपको नहीं चूस करना है क्योंकि उसमें पैसे लगेंगे तो अब हम यहाँ पर एक Collage को चूस कर लेते हैं अब एक फोटो पर क्लिक करेंगे और फिर Delete के आइकन पर और नीचे हमें Delete Image का एक Option मिलेगा इस पर क्लिक करके इस फोटो को यहाँ से डिलीट कर लेंगे यहाँ से फोटो डिलीट हो गया है तो अब इसी तरह से तीनो फोटो को यहाँ से डिलीट कर लेते हैं उसके बाद इस प्लस के आइकन पर क्लिक करेंगे और यहाँ से गैलरी को चूस कर लेंगे और अब जिस भी फोटो को लगाना है उसे यहां से चूस कर लेंगे और फिर Add to Page पर क्लिक कर लेंगे और अब इसे जिस भी फ्रेम में लगाना है उसके पास आप इस तरह से ले जाएंगे तो यह अपने आप ही फिट हो जाएगा इसी तरह से आगे की तीनों फोटो को Add कर लेंगे अब चौथा फ्रेम मेरा इस सिप में है तो हम अपने फोटो को भी इस सेप में कर लेंगे इस तरह से और फिर इस फोटो को भी इस फ्रेम में एड़ कर लेंगे अगर आपका कोई स्टेप गलत हो जाता है तो यहाँ पर क्लिक करके एक स्टेप पीछे भी जा सकते है अब मेरा कोलाज रेडी हो गया है अगर आप इस तरह से एनिमेट वाला स्टोरी या इस तरह से एनिमेट वाला पोश्ट क्रेट करना चाहते हैं तो Instagram story के लिए इस वाले वीडियो को और Instagram post के लिए इस वाले वीडियो को एक बर जिरूर दिख ले इन दोनों वीडियो का लिंक आपको description box में मिल जाएगा और आपको इस वीडियो के last में मिल जाएगा आप वहाँ से भी इसे देख सकते हैं तो अब हम इस कोलाज को अपने गैलरी में सेव कर लेते हैं इसके लिए उपर इस आइकन पर क्लिक करेंगे और इसे यहां से सेव कर लेंगी इसी तरह से आप बहुत ही आसानी से फोटो कोलाज को क्रेट कर सकते हैं